गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा, अब हमने लास्ट चैप्टर जो किया था chapter number three multiple and factors किया था। आज हम करेंगे chapter number eight simplification of numerical expressions बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है आपका बेटा, इसीलिए मैंने आपका ये चैप्टर पिक किया है कि आपको बहुत इंटरेस्ट आएगा और बहुत ईजी है, ठीक है? तो आपके एस ए वन में भी मैंने ये चैप्टर डाला है ओके तो सिंप्लीफिकेशन ऑफ न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस का मतलब क्या होता है? सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस क्या होते हैं। न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस का मतलब होता है कि जब आप जब आपके पास एक एक्सप्रेशन में एक से ज़्यादा नंबर या एक से दो से ज़्यादा ऑपरेशंस होते हैं तो वो हमारा एक न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन बन जाता है। ठीक है? इसमें आपके चार तरह के ऑपरेशंस यूज़ होते हैं। वो कौन कौन से ऑपरेशंस हैं? Addition subtraction multiplication and division okay addition subtraction multiplication and division और ये चारों ऑपरेशंस आपको अच्छे से परफॉर्म करने आते हैं, है ना? आपको ये चारों ऑपरेशंस सॉल्व करने आते हैं, ठीक है? पर अब अगर ये सारे ऑपरेशन आपको एक ही एक्सप्रेशन में दे दिए जाएँ तो आपने उसको कैसे सॉल्व करना है, वो हम इस चैप्टर में सीखेंगे, ठीक है? Means according to the rule okay तो हमने न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन देख लिया क्या होता है। न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन की यहाँ डेफिनेशन भी दे रखी है। इसका मतलब क्या है? Mathematical expression in which two or more operations occur together. एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में जब दो या दो से ज़्यादा ऑपरेशंस अकर होते हैं एक साथ तो उन्हें बोलते हैं न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस ओके इसके रूल्स कौन से हैं? इसके रूल्स आपके ये हैं जिसको बोलते हैं डी मास रूल ठीक है? डी मास रूल का मतलब कि सबसे पहले अगर आपके पास एक्सप्रेशन में डिवीज़न का ऑपरेशन है तो सबसे पहले आप डिवीज़न परफॉर्म करोगे, फिर आप मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करोगे, फिर आप एडिशन करोगे और फिर आप सब्ट्रैक्शन करोगे। तो ये रूल है आपका, यानी फ़र्स्ट नंबर पे डिवीज़न, सेकंड नंबर पे मल्टीप्लिकेशन, थर्ड नंबर पे एडिशन एंड फोर्थ नंबर पे सब्ट्रैक्शन। तो ये कौन सा रूल है आपका? डी मास रूल। ठीक है? उसके बाद अब आपने इस, आपने अपनी नोटबुक पे जब आप चैप्टर स्टार्ट करोगे, एक तो ये डेफिनेशन लिखनी है न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस की और दूसरा आपने ये पूरी टेबल बनानी है रूल की, डी मास रूल की। ठीक है? फिर अब हम देखते हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चंस की हेल्प से आपको समझ आ जाएगा अभी कैसे इसमें हम ये रूल फॉलो कर रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन एग्जांपल बता रही हूँ मैं आपको, जैसे thirty multiply sixteen minus ten. अब यहाँ पे दो ऑपरेशन है, मल्टीप्लाई भी है और माइनस भी है, तो आप पहले कौन सा सॉल्व करोगे? तो ये हमें कैसे पता चलेगा? अकॉर्डिंग टू रूल। तो रूल में हमारा मल्टीप्लिकेशन पहले आ रहा है या सब्ट्रैक्शन पहले आ रहा है? आप बताओ क्या पहले आ रहा है? मल्टीप्लिकेशन, और सब्ट्रैक्शन लास्ट में आ रहा है, तो इसलिए सबसे पहले क्या होगा आपका सॉल्व? मल्टीप्लिकेशन। ठीक है, तो थर्टी मल्टीप्लाई सिक्सटीन क्या हुआ आपका आंसर? फोर एट्टी। और एंड में हमारे पास बचा माइनस टेन, तो माइनस टेन हमने सेकंड नंबर पे सॉल्व करना है, तो four four eighty minus ten क्या हुआ आपका? फोर हंड्रेड सेवेंटी। ठीक है बेटा, सिंपल है, बस हमने स्टेप बाय स्टेप चलना है, हमारा आंसर आ जाएगा। अब ऐसे ही हम वर्कशीट का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। वर्कशीट नंबर वन है आपकी, इसमें भी ऐसे दे रखा है, देखो थ्री मल्टीप्लाई टू प्लस में एट माइनस फाइव ठीक है? तो अब इसमें बताओ, तीन ऑपरेशन है, इसमें मल्टीप्लाई भी है प्लस भी है और माइनस भी है तो क्या सोल्व होगा? देखो मैंने यहाँ पे सॉल्व करा हुआ है ये ये question three multiply two plus eight minus five है ना? तो मल्टीप्लाई प्लस और माइनस तो अकॉर्डिंग टू रूल सबसे पहले हमारा होता है मल्टीप्लाई जो आपका सेकंड नंबर पे होता है, फिर आपका प्लस होता है जो थर्ड नंबर पे और ये आपका माइनस जो आपका लास्ट नंबर पे होता है। तो पहले हम सॉल्व करेंगे मल्टीप्लीकेशन तो थ्री मल्टीप्लाई टू आपका आंसर क्या आया? सिक्स एरो लगा के आपने करना है थ्री मल्टीप्लाई टू सिक्स अब सेकंड नंबर किसका है? एडिशन का। तो एडिशन वाला नंबर और एडिशन का ऑपरेशन दोनों नीचे हम कर लेते हैं। तो सिक्स प्लस एट आपका क्या हो गया? इस पर एरो लगाया, आपका आ गया फोर्टीन ठीक है? फोर्टीन फिर आपके पास अब बचा है माइनस का फाइव तो फिर माइनस का फाइव आपने नीचे ले लिया, फोर्टीन माइनस फाइव आपका आंसर क्या आ गया? नाइन बस ये आपका फाइनल आंसर आ गया। हमने क्या किया? बस हमने रूल को फॉलो किया, पहले हमने मल्टीप्लिकेशन किया, फिर हमने एडिशन किया, फिर हमने सब्ट्रैक्शन किया तो हमारा आंसर ईजिली आ गया। ठीक है? ऐसे ही अब हमने वर्कशीट नंबर टू का सेकंड क्वेश्चन मैं आपको करवा रही हूँ, क्योंकि इसमें आपके चारों ऑपरेशन यूज़ हो रहे हैं। प्लस भी है, मल्टीप्लिकेशन भी है, डिवाइड भी है और माइनस भी है। तो अगर आपको ये चारों ऑपरेशन परफॉर्म करने आ गए अकॉर्डिंग टू रूल तो आप सारे क्वेश्चन कर सकते हो ईजिली। ठीक है? तो अब इसमें देखिए, मैंने ये क्वेश्चन भी किया है। 18 plus four multiply six divide by two minus में नाइन, ठीक है? तो अब इसमें प्लस है, मल्टीप्लाई है, डिवाइड है, नाइन माइनस है, तो कौन सा पहले परफॉर्म होगा रूल के अकॉर्डिंग? डी मास रूल में सबसे पहले डी आता है, इसका मतलब क्या होगा? डिवीजन, ठीक है? उसके बाद एम आता है, इसका मतलब मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद क्या आता है? ए आता है, उसके यानी कि एडिशन, उसके बाद एस आता है यानी कि सब्ट्रैक्शन। तो पहले हम करेंगे डिवीजन, तो सिक्स को टू से डिवाइड किया तो क्या आया? थ्री, ओके। फिर हमने लिया मल्टीप्लिकेशन, यानी कि फोर भी उतार लिया और मल्टीप्लाई का साइन भी, तो फोर मल्टीप्लाई थ्री आपका हो गया ट्वेल्व, ओके। फिर हमने एटीन प्लस, हमने एडिशन वाला उतारा तो एटीन प्लस ट्वेल्व आपका हो गया थर्टी, ठीक है। फिर हमने सब्ट्रैक्शन वाला उतारा तो हो गया थर्टी माइनस नाइन आपका आंसर आया ट्वेंटी वन। बस अच्छा, जितना बड़े से बड़ा सम हो बेटा, आपको बस ये देखना कि आप रूल के अकॉर्डिंग चल रहे हो या नहीं। अगर आप रूल के अकॉर्डिंग चल रहे हो तो आपको कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी, ठीक है। तो अब आप वर्कशीट नंबर वन आप कर लोगे पूरी बेटा। उसके बाद हम करते हैं वर्कशीट नंबर टू, जिसमें क्या है, आपको नंबर्स दे रखे हैं, ठीक है, पर लेकिन पहले क्या था, आपको नंबर्स दे रखे हैं, साथ में ऑपरेशंस दे रखे हैं। अब यहाँ पे आपका बस थोड़ा सा चेंज हो रहा है कि नंबर की जगह पे आपको दे रखे हैं फ्रैक्शंस, ओके। फ्रैक्शंस क्या होते हैं, जो पी बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं, जैसे seven by eight, five by four, one by three by five, one by four, तो ये सब फ्रैक्शंस हैं।
करना आपने वैसे ही है, रूल आपने वही फॉलो करना है कि पहले डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करना है, फिर ऐड करना है, फिर सब्ट्रैक्ट करना है। बट करना किसके ऊपर है? फ्रैक्शंस के ऊपर। तो इतना टफ नहीं है बेटा, ध्यान से देखना आपको समझ आ जाएगा। ये क्वेश्चन भी पहले मैंने एग्जाम्पल आपका सॉल्व किया है, क्योंकि एग्जाम्पल करेंगे तभी हमें आगे समझ आएगा। Seven by eight, five by four plus three by five multiply one by four minus three by ten. तो डिवाइड है, प्लस है, मल्टीप्लाई है, माइनस है, तो सबसे पहला का क्या सॉल्व होगा? डिवाइड, डी के अकॉर्डिंग, डी मास है ना, तो डिवाइड सॉल्व करेंगे हम। तो जब भी दो फ्रैक्शंस को आप डिवाइड करते हो तो उसके कुछ रूल होते हैं उसको सॉल्व करने के, वो मैं आपको बताती हूँ। Seven by eight and five by four को डिवाइड करना है, तो डिवाइड को करने के लिए इसको सिंपल कर लो, पहले डिवाइड को चेंज कर दो मल्टीप्लाई में, और जब भी हम डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज कर रहे हैं तो उसके आगे वाला जो फ्रैक्शन है यानी कि फाइव बाई फोर है जैसे, उसको हम कर देंगे ऑपोजिट, फाइव बाई फोर बन जाएगा फोर बाई फाइव। ठीक है, तो जैसे हमने इसको फोर बाई फाइव किया और ये मल्टीप्लिकेशन में है तो हम इसको कट भी कर सकते हैं, जो नंबर मल्टीप्लिकेशन में आ जाता है उसको हम कट कर सकते हैं। तो ये कट हो रहा है four one the four, four two the eight. ठीक है, ये दोनों कट नहीं हो रहे तो इसको हम नहीं कट करेंगे, पर अगर हो सकते थे तो हम कर देते। ठीक है, तो अब कट होने के बाद आपके पास क्या रह गया, यहाँ सेवन रह गया, यहाँ वन, तो सेवन वंस द सेवन, यहाँ पे टू रह गया, यहाँ पे five, two five the ten. तो हमारा ये आंसर आ गया सॉल्व करके। हमने इन दोनों को डिवाइड किया तो हमारा आंसर आया सेवन बाई टेन। पर कैसे डिवाइड किया, डिवाइड को हमने चेंज किया मल्टीप्लिकेशन में, उसके आगे वाले फ्रैक्शन को हमने ऑपोजिट कर दिया, ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, तो अब हमने इन दोनों को डिवाइड किया तो हमारा आंसर आया सेवन बाई टेन। अब हमने नेक्स्ट करना है, डिवाइड के बाद क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन। तो थ्री बाई फाइव और वन बाई फाइव फोर की मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये सिंपल है, three by five one by four. जब भी फ्रैक्शन की मल्टीप्लिकेशन करनी होती है तो आमने सामने मल्टीप्लाई करना होता है। Three ones the three, five four the twenty, तो आपका आंसर आ गया यहाँ पे थ्री बाई ट्वेंटी। अब आपने एडिश डिवाइड कर लिया, मल्टीप्लाई कर लिया, अब थर्ड नंबर किसका है, सब एडिशन का, तो एडिशन करेंगे अब हम दोनों की। ये बहुत ध्यान से देखना, seven by ten and three by twenty. ठीक है, तो सेवन बाई टेन और थ्री बाई ट्वेंटी जब भी आप दो नंबर्स की आ, क्या करते हो, एडिशन करते हो, तो उसके लिए आप क्या करते हो, बड़े ध्यान से देखना है, सेवन बाई टेन और थ्री बाई ट्वेंटी को आपने ऐड करना है। ठीक है, तो जब भी ऐसे ऐड करना हो आप क्या करते हो, जो नीचे वाले दो नंबर होते हैं ना टेन और ट्वेंटी, उनका आप एलसीएम ले लेते हो। टेन और ट्वेंटी का आपने एलसीएम ले लिया, और ये कौन सा मेथड यूज़ कर रही हूँ मैं, डिवीजन मेथड, जो आपने मल्टीपल एंड फैक्टर्स में भी यूज़ किया था, है ना, एलसीएम निकालने वाला मेथड। मल्टीपल डिवीजन मेथड में सबसे पहले हम इसको किस पे कट करें, अब टेन और ट्वेंटी है टू पे लेते हैं, हम हम लीस्ट से लीस्ट नंबर लेते हैं, है ना, टू लिया, two five the ten, two ten the twenty. उसके बाद हम किस पे कट करेंगे इसको, लीस्ट नंबर इसमें क्या है? फाइव तो फाइव पे करके देखते हैं। Five one the five five two the ten. अब क्या बचा हमारे पास? टू तो टू पे ही जाएगा ये। तब हमारे पास क्या रह गया? Two five and two. Two five the ten ten two the twenty. तो आपका एलसीएम क्या आ गया? ट्वेंटी। तो जो एलसीएम आता है उसको हमने ऐसे लाइन लगानी है और इसके नीचे लिखना है ट्वेंटी। ठीक है? अब आपने क्या करना है? जो नीचे वाला नंबर होता है यानी कि डिनोमिनेटर, और जो ऊपर वाला नंबर होता है न्यूमिनेटर, आपने नीचे वाले नंबर से एलसीएम को डिवाइड करना है। तो टेन, ट्वेंटी को टेन से डिवाइड करो, क्या आएगा? ट्वेंटी को टेन टेन से डिवाइड करोगे तो टू आएगा ना, टू के टेबल पे कट होता है ये। तो टू जो आंसर आया उसको ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर देना है, यानी सेवन मल्टीप्लाई टू क्या हो जाएगा? फोर्टीन। तो जो आंसर आएगा उसको आपने यहाँ पे लिख देना है। ठीक है, अब ऐसे प्लस का साइन लगा देना है यहाँ, फिर नीचे वाले नंबर को नीचे इस नंबर से क्या कर देना है? डिवाइड। ट्वेंटी को ट्वेंटी से डिवाइड किया क्या आएगा? वन, और वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? थ्री। बस फोर्टीन प्लस थ्री कितना हुआ बेटा आपका? सेवनटीन बाई ट्वेंटी। ये आपका आंसर आ गया ऐड करके। ठीक है, तो जैसे मैंने ये किया है वैसे ही अब आपको अगर सब्ट्रैक्शन उसमें दे रखी है तो सब्ट्रैक्शन भी ऐसे एलसीएम निकाल के करनी है, एडिशन भी ऐसे ही करनी है। ठीक है, बस क्या ध्यान रखना है, एलसीएम लेना है, यहाँ एलसीएम लिखना है, नीचे वाले नंबर से उसको डिवाइड करना है, जो आंसर आएगा उसको ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई करके यहाँ आंसर लिख देना है। ठीक है, फिर उनको ऐड करके आंसर निकाल देना है। क्लियर? तो ऐसे ही अब हम अपना सम कर रहे थे, तो हमारा क्या आ गया, सेवनटीन बाई ट्वेंटी हमने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद हमारे पास क्या रह गया, थ्री बाई टेन। तो माइनस में थ्री बाई टेन लिखा, तो इसको भी तो अब क्या करना है, इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो उसी मेथड से करेंगे जैसे हमने ऐड किया है। तो ट्वेंटी और टेन का एलसीएम हमारा पहले ही आ गया था, कितना आ गया था, ट्वेंटी, है ना। तो अब इसको मैं सेम करेंगे, ट्वेंटी को ट्वेंटी से डिवाइड किया तो क्या आएगा, वन, वन को सेवनटीन से मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा, सेवनटीन। ट्वेंटी को टेन से डिवाइड किया तो क्या आएगा, टू, टू को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा, सिक्स। सेवनटीन माइनस सिक्स आपका आया इलेवन बाई ट्वेंटी। ये आपका फाइनल आंसर हुआ, क्योंकि अब इसके बाद कोई भी ऑपरेशन इसमें नहीं है, ये आपका फाइनल आंसर है। ओके, तो ऐसे ही अब हम करेंगे वर्कशीट नंबर टू। ये हमने एग्जाम्पल सॉल्व किया, अब हम करेंगे वर्कशीट नंबर टू का सम। अब मैंने आपको दिए थे कल सेशन में बोला था कि आपने ये फर्स्ट का ए पार्ट और बी पार्ट सॉल्व करना है, कि आपने किया है? ये बहुत ईजी होगा, आपने कर लिया होगा, ईजी था ये। तो उस, मैं आपको थर्ड क्वेश्चन करवा रही हूँ क्योंकि थर्ड क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, इसमें मिक्स्ड फ्रैक्शंस हैं, है ना। मिक्स्ड फ्रैक्शंस को हम सिंपल फ्रैक्शन में कैसे चेंज करते हैं वो मैं आपको बता रही हूँ। ठीक है, बड़े ध्यान से देखना ये भी क्वेश्चन बेटा। मिक्स्ड फ्रैक्शन को जब आप सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करते हो, देखो two one by two, three one by eight, one one by four, one one by four, plus divide plus. Okay, तीन ऑपरेशंस हैं, चार नंबर्स हैं, तो ये मिक्स्ड फ्रैक्शंस में है। तो ये मिक्स्ड फ्रैक्शन वाले नंबर को जब आप सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करते हो तो कैसे करते हो, ठीक है।
आपका मिक्स्ड फ्रैक्शन ए बी और सी की फॉर्म में होता है तो उसको आपने सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करना है तो कैसे करोगे? आप ए और सी को मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है? उनका जो आंसर आएगा उसको बी में ऐड कर दोगे। वो होती है आपकी, आप ऐसे आप मिक्स फ्रैक्शन को सॉल्व करते हो। जैसे अब आपके पास टू वन बाई टू है तो टू वन बाई टू तो आप क्या करोगे? टू टू द फोर ठीक है? जो आंसर आया फोर उसको वन में ऐड कर दो, फोर प्लस वन फाइव तो आपका आंसर आया फाइव बाई टू। ये आपने इसको सिंपल फ्रैक्शन में चेंज कर दिया। नेक्स्ट आपका थ्री वन बाई एट तो थ्री वन बाई एट तो क्या होगा? Eight three the twenty four twenty four में वन ऐड करो, क्या आएगा? Twenty five twenty five by eight. उसके बाद तीसरा क्या है? One one by four, one one by four four one the four four plus one five five by four. Next भी क्या है? वन वन बाई फोर तो ये भी क्या हो जाएगा? फाइव बाई फोर। बस आपको क्या करना है, इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है और ऊपर वाले नंबर को ऐड कर देना है उसमें, बस। तो जब आपने इस सबको मिक्स सिंपल फ्रैक्शन में चेंज कर दिया तो उसको जगह पे हम ये लिख दें, इसको चेंज किया तो क्या आया आपका five by two, five by two लिख दिया। इसको चेंज किया तो आपका क्या आया twenty five by eight, twenty five by eight लिख दिया। इसको चेंज किया तो आपका क्या आया five by four, five by four लिख दिया। इसको चेंज किया तो आपका क्या आया फाइव बाई फोर लिख दिया। अब इसमें प्लस है, डिवाइड है और प्लस है, आपका पहले क्या सॉल्व होगा डिवाइड, है ना, रूल के अकॉर्डिंग। तो ट्वेंटी फाइव बाई एट को फाइव बाई फोर से हम क्या करेंगे डिवाइड। तो डिवाइड कैसे करते हैं दो फ्रैक्शन को, उसका मैंने मेथड आपको बताया था। जब भी आप दो फ्रैक्शन को डिवाइड करते हो ट्वेंटी फाइव बाई एट और फाइव बाई फोर, तो पहले डिवाइड को आप चेंज कर देते हो मल्टीप्लीकेशन में, है ना, और फाइव बाई फोर जो आगे वाली फ्रैक्शन होती है वो बन जाएगी फोर बाई फाइव, उल्टी हो जाएगी, है ना। और फिर इसको जहाँ कट होता है कट कर देते हैं, four one the four, four two the eight, five one the five, five five the twenty five, cut हो गया। अब रह क्या गया हमारे पास, five one the five, two one the two, तो आपका आंसर क्या आ गया five by two, five by two आपका आंसर है। तो आपने क्या किया, जो यहाँ हम सॉल्व कर रहे थे यहाँ पे आपने इन दोनों को सॉल्व करके क्या निकाला आंसर फाइव बाई टू लिख दिया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे एडिशन, यानी इस फाइव बाई टू को नीचे लिया, प्लस को नीचे लिया, five by two plus five by two कैसे हम इसको ऐड करेंगे दो फ्रैक्शन को एलसीएम लेके। तो आपने इसका एलसीएम लिया, टू और टू का एलसीएम क्या आएगा, टू और टू का एलसीएम एक ही टेबल पे जाएगा तो टू ही आएगा, तो टू लिख दिया हमने। अब नीचे वाले नंबर को टू से हम क्या करेंगे डिवाइड, टू को टू से डिवाइड किया तो क्या आएगा वन, वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा फाइव, फिर टू को टू से डिवाइड किया तो क्या आएगा वन, और वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव, तो क्या आया five plus five ten, ten by two. ये इसको सॉल्व कर लिया आपने टेन बाई टू। अब बचा क्या ऊपर फाइव बाई फोर, तो टेन बाई टू में फाइव बाई फोर ऐड करेंगे अब, ठीक है। तो टेन बाई टू में फाइव बाई फोर जब ऐड करेंगे तो कैसे करेंगे देखो, ten by two five by four, two और फोर नीचे है इसका हम ले लेंगे एलसीएम, टू और फोर का एलसीएम लिया, two one the two, two two the four, two one the two, two one the two, तो क्या आ गया टू टू द फोर आपका एलसीएम आ गया। फोर यहाँ पे आपने लिखा, फोर को टू से आपने डिवाइड किया तो क्या आया टू, टू को टेन से मल्टीप्लाई किया तो क्या आया ट्वेंटी, फोर को फोर से डिवाइड किया तो क्या आया वन, वन को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो फाइव, ट्वेंटी प्लस फाइव आपका हो गया ट्वेंटी फाइव बाई फोर। बस, तो ट्वेंटी फाइव बाई फोर आपने यहाँ पे लिखा, ये आपका आंसर आ गया, ये आपका पूरा सम सॉल्व हो गया।
ठीक है, ये आपका सी पार्ट था वर्कशीट नंबर वन का C part, worksheet number two का सी पार्ट था। और ऐसे ही जैसे वर्कशीट नंबर टू का सी पार्ट किया, इसमें सारे मिक्स फ्रैक्शंस थे, ऐसे आप डी भी कर सकते हो, ई भी कर सकते हो, एफ भी कर सकते हो। ईजी है बेटा, बस आपको मिक्स फ्रैक्शन सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करनी आनी चाहिए। ठीक है बेटा, करके ज़रूर देखना बेटा अच्छे से, और मुझे पता है आपसे हो जाएगा क्योंकि आप अगर रूल को फॉलो करके करते हो तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है बेटा, God bless you, thank you.